नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं। राजद में तनाव के बीच दिल्ली से पिता लालू यादव का आशीर्वाद लेकर Tej Pratap yadav भले ही बिहार लौट आए हों, लेकिन उनके विधानसभा क्षेत्र के लोग उन्हें आज भी ढूंढ ही रहे हैं। खुद को श्री कृष्ण कहने वाले लालू के बड़े लाल ऐसा लगता है अपनी जनता को भूल गए हैं। तभी तो अब लोग अपने विधायक से शिकायत कर ये बोल रहे हैं, तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के दौरान समस्तीपुर की Hasanpur विधानसभा सीट और यहां के लोग सुर्खियों में रहते थे। वजह थी पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े सुपुत्र की यहां से उम्मीदवारी। खैर, यहां का परिणाम अपेक्षा के अनुसार रहा और वो जीत भी गए, लेकिन बाढ़ और जल जमाव से परेशान चल रही यहां की जनता को अपने श्री कृष्ण की याद सताने लगी है। वे तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना की तर्ज पर अपनी शिकायत भी दर्ज करा रहे हैं। जबकि राजद के प्रदेशाध्यक्ष जगदानंद सिंह से ताजा विवाद के बाद Tej Pratap yadav अभी दिल्ली से लौटे हैं। Hasanpur विधायक तेज प्रताप और जगदानंद सिंह के बीच कहा सुनी की बात कोई नई नहीं है, लेकिन इस बार मामला हद के पार जाता दिखा। अभी तक इस विवाद से बचते रहे विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी इसकी चपेट में आ गए और उन्हें भी सब कुछ सही होने की बात कहनी पड़ी। इन बयानों की वजह से सुर्खियां बटोरने वाले Tej Pratap yadav को उनके विधानसभा के लोग बेसब्री से ढूंढ रहे हैं। वैसे जब इस क्षेत्र में बाढ़ आई थी तो वो यहां गए थे और नाव की सवारी तथा लालू प्रसाद यादव का स्कूल की छत पर से वीडियो कॉल करके चर्चा में भी आए थे। उसके बाद से इतना वक्त गुजर जाने के बाद भी लोगों को राहत नहीं मिली है। स्थिति सुधर जाने का जो वादा किया गया था वो आज तक पूरा नहीं हुआ है। सड़कें जर्जर हो जाने की वजह से आवागमन में काफी परेशानी हो रही है। स्वास्थ्य सेवाओं का हाल भी बेहद खराब है। इस हालत में जनता एक बार फिर से उम्मीद लगाए बैठी है। उन्हें लगता है कि दिल्ली से लौटने के बाद Tej Pratap yadav उनके क्षेत्र में एक बार फिर से आएंगे और उनकी समस्याओं को सुनकर उनकी परेशानियों को दूर करेंगे, जिससे बेहतर भविष्य की कल्पना के साथ लोगों ने उन्हें चुना था वो साकार हो जाएगा। लेकिन फिलहाल लोगों का इंतजार इंतजार बनकर ही रह गया है। लोग अब Tej Pratap yadav से, जो कि अपने आप को श्री कृष्ण बताते हैं, उन्हें शिकायत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। जाहिर है लोगों की परेशानियां ज्यादा हैं और ऐसे में अपने विधायक को ढूंढना लाजमी है और यही लोगों की शिकायत भी है। लोगों का मानना है कि Tej Pratap yadav जब पिछली बार Hasanpur आए थे तो उन्होंने वादा किया था कि यहां की सारी परेशानियों को जल्द से जल्द दूर कर दिया जाएगा, लेकिन आज तक ना तो परेशानियां दूर हुई और ना ही तेज प्रताप यादव दोबारा Hasanpur में लोगों की समस्याओं को देखने के लिए पहुंचे हैं। अब ऐसे में लोग इंतजार कर रहे हैं कि कब उनके नेता एक बार फिर से उनके बीच आएंगे और उनका हाल जानेंगे। आप बने रहें LiveCities के साथ। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें।